जोदपूर में बाडमेर से पूर्व विधायक मेवा राम जैन सहीत 9 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ है मेवा राम और उनके साथ ही राम स्वरूप आचारे पर एक महिला और उसकी नाबालिक बेटी के साथ दुशकर्म करने के आरोप हैं बाकी साथ लोगों पर उन दोनों आरोपियों का साथ देने का राजीव गांधी नगर पुलिस ठाना के S.H.O. शकील एहमद में ये जानकारी दी उनके मुताबिक पार्मेर के पूर्विधायक मेवा राम जैन के अलावा राम सोरूप आचारे पार्मेर कोदवाली के S.H.O. गंगा राम खावा पार्मेर पुलिस उप अधिक चक आनन्द सिंग राजपुरोहित दाउद खान प्रधान गिर्धर सिंग सोडा नगर परिश वह उसके जोदपूर के विवेक विहार इस्थित निवास पर आने लगा वहां राम सोरूप ने उसे नश्वीली दवा पिला कर उसके साथ दुशकन किया और उसके अश्लील फोटो और वीडियो भी बना लिये जिसके आधार पर कई बार उसने आगे भी उसके साथ रेप क पूर विदायक बाडमीर मेवारां जेन के खिलाब एक आरोप लगाया गया है क्या पूरा मसला क्या है कल परिवाद के साथ हाई थी इसमें जो परिवाद से संगे अपराध बनना प्राप पाया गया तो राजीव गांधी थाने में मुकदमा दर्ज किया गया जिसमें 306 द जिसा निर्देश दी गए कि जल से जल अनसंधान पूर्ण किया जाया और जैसा अनसंधान है उस नतिजे के साब से कारवई की जाया जो आरोप है वो करीब 8-9 लोगों के विरुद्ध लगाया गया है जिस तरीके का परिवाद दिया गया है तो परिवाद के बेस पे आज और घटना का समय यदि देखा जाए तो काफी लंबे समय से घटना बता रहे एक मतलब continuous offense है इसके किलाब जोद्पुल में और भी मामना दर्ज हुआ था बाडमेर वे एक्स्टोर्शन का जो मामना दर्ज है को इस घटना से मिला हुआ है अनसंधान में ये सारी चीजों पर पूर्व विधायक मेवा राम जैन भी उनके घर आने लगे तब दोनों ने किसी लड़की को बुलाने को कहा जिसके लिए पीडिता ने इनकार कर दिया लेकिन राम सोरूप ने पीडिता की 15 साल की बेटी के साथ भी रेप कर डाला बाद में मेवा राम जैन ने भी लड़क आचारे द्वारा दुशकर्म करने और उनका सहयोग करने वालों के खिलाफ जब महिला और लड़की ने आवाज उठाई तो पुलिस ने भी उनका साथ नहीं दिया उल्टा महिला से ही चबरत कबूल करवाया कि वो और उसकी लड़की दोनों उन लोगों को ब्लैक मेल कर र और अन्य पुलिस अधिकारी हम पर नजर बनाए हुए थे हम सभी को जान का खत्रा था इसलिए देरी से रिपोर्ट दी फिलहाल पुलिस इस मामले पर कारवाई करने में जुटी है ब्यूरो रिपोर्ट राजस्थान तक ब्यूत सुनियत देरी सेस्प्ट ब multipॉर्ट ओुलिस अधिक सभी एक रहाल हिए बिद्दी है